Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं अपर्णा। फ्रेंड्स, अगर आंवले की चटनी इस तरह से बनाएंगे तो किलो किलो आंवला अकेले खा जाएंगे। बहुत ही टेस्टी लगती है और आंवला तो बहुत हेल्दी होते ही हैं, आप सभी जानते हैं। तो यहाँ पे आज हम बनाएंगे आंवले की चटनी जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं आंवला। तो आंवला आप अच्छे लीजिएगा, बहुत बड़े या फिर बहुत छोटे नहीं लेने हैं। और आंवले को अच्छे से धुल लीजिए। धुल के हम इन्हें पोंछ लेते हैं कपड़े से। फिर हम इन्हें कट करेंगे। आप चाहें तो आप इस तरह से कट कर सकते हैं या फिर आप जो इसकी कलियां हैं ना उनको निकाल सकते हैं नाइफ़ से। तो मैं इन्हें रफली ऐसे ही काट रही हूँ। फ्रेंड्स, तब तक आप मुझे ये बताइए आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, कौन सी सिटी और कौन से स्टेट से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। तो यहाँ पे मैंने सारे आंवले कट कर लिए हैं। अब एक पैन लीजिए, पैन में हम डाल देंगे करीब दो चम्मच सरसों का तेल। और ये चटनी आप सरसों के तेल में ही बनाएं तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। फिर हम इसमें डाल देते हैं करीब हाफ टी स्पून राई। तो यहाँ पे मेरे पास कश्मीरी राई है, अगर आपके पास काली राई है वो भी आप ले सकते हैं, नॉर्मली जो होती है। फिर हम इसमें थोड़ी हींग डाल देंगे। और यहाँ पे मैंने हाफ टी स्पून ली है धुली उड़द की दाल, तो उड़द की दाल भी इसमें ऐड कर दी है मैंने। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा डालेंगे मेथी दाना। मेथी दाने से इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। और मेथी दाना आप थोड़ा डालें, बहुत ज़्यादा ना डालें क्योंकि ये थोड़ा सा कड़वा होता है। तो राई और मेथी दाना और बाकी सारी चीज़ें बहुत अच्छे से इसमें क्रैकल हो जानी चाहिए। फिर हम इसमें डाल देते हैं सौंफ। तो सौंफ मैंने ली है करीब एक छोटा चम्मच। सौंफ से काफ़ी टेस्ट इसका बढ़ जाता है। फिर हम इसमें लेंगे करी पत्ता, चार सूखी लाल मिर्चें और दो हरी मिर्चें, और इनको भी हम इसी ऑयल में ऐड कर देंगे। और बस यहाँ पे हम इन्हें थोड़ा सा भून लेते हैं। जब ग्रीन चिली का कलर थोड़ा सा वाइट होने लगे, इसमें स्पॉट आने लगे, तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। और सूखी लाल मिर्चें भी हमारी भून चुकी हैं। फिर हम इसमें ऐड करेंगे आंवला। फ्रेंड्स, अगर आपकी फैमिली में कोई ऐसा है जिसे नई नई रेसिपी बनाना पसंद है तो उन्हें आप ये रेसिपी ज़रूर शेयर करें और इस वीडियो को लाइक कर दें। और पिछली वीडियो का thank you जाता है भीम सिंह जी, जो कि सोनीपत से हैं। Thank you so much. तो यहाँ पे अब देखिए हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो नमक आप बहुत ज़्यादा ना ऐड करें, मतलब टेस्ट के अकॉर्डिंग ही आप इसमें नमक ऐड करें। और यहाँ पे मैंने रेगुलर नमक ऐड किया है और इसको अब हम मिक्स कर देंगे और बस इसको हम ढक देंगे। हमें इसको ढक के पकाना है और इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं ऐड करना है। तो ढक के हमें हीट को लो कर देना है। लो हीट पे हमें इसे करीब दो से तीन मिनट के लिए पका लेना है। फिर हम इसे चेक करेंगे और अच्छे से इसको मिला देते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही न्यू न्यू रेसिपीज़ के लिए। और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं Facebook पे तो Facebook पेज को फॉलो कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए आंवला भी पक चुके हैं। थोड़ी देर के लिए मैंने इन्हें ओपन ही पका लिया है। पहले आप इसे दो मिनट के लिए ढक के पकाएंगे, फिर करीब एक से डेढ़ मिनट के लिए ओपन पका लेंगे।
और जब आंवला पक जाएँगे ना, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया। तो हरा धनिया आप चाहें जितना ऐड कर सकते हैं मतलब हरा धनिया का इसमें फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो हरा धनिया मैंने अभी धुला है तो इसमें थोड़ा सा पानी है तो ये पानी थोड़ा सा सूख जाए इसलिए मैंने यहाँ पे ऐड किया है। और धनिए को धुल के अगर आपने सुखाया है तो जब हम चटनी ग्राइंड करेंगे ना, उस समय आप इस धनिए को ऐड कर सकते हैं। तो इससे हमारी चटनी ख़राब नहीं होती है, लंबे समय तक आप इसको स्टोर कर सकते हैं। इसीलिए धनिया का पानी सुखाना बहुत ज़रूरी है, वरना आप इसमें सूखा धनिया ऐड करें। तो यहाँ पे मैंने आंवले को निकाल लिया और इसको ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद ही हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो गरम गरम ना ग्राइंड करें, वरना आपके फेस पे आ जाएगा और जार खुलने का डर रहता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और इसे हमें थोड़ा सा दरदरा ही ग्राइंड करना है। और यकीन मानिए इसका टेस्ट इतना ज़्यादा अच्छा आता है कि आप सारी चटनियाँ भूल जाएँगे आंवले की चटनी के सामने। और आंवला काफ़ी हेल्दी भी होता है तो आंवले को ज़रूर खाना चाहिए। चाहे चटनी खाएँ, चाहे आंवले का अचार खाएँ, चाहे मुरब्बा खाएँ, कैसे भी आंवला खाने चाहिए। और ये आंवले की चटनी इतनी ही ज़्यादा स्वादिष्ट है कि इसे आप पराठे के साथ भी खा सकते हैं, दाल राइस के साथ भी खा सकते हैं। और जिसे भी आप ये चटनी खिला देंगे ना, वो आपकी तारीफ़ करेगा और रेसिपी ज़रूर पूछेगा। तो इसे आप एक बार ज़रूर बनाएँ और फिर मुझे कमेंट में बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो इस चटनी को बनाकर आप 10 से 15 दिनों के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.